कि मैं सुमित क्यालोत यमनुत्री अग्रों से जहां से अपने महाई हैं तो आप सबसे पहले अपना परिच्छे जीद दीजिए आपका नाम आपके जिले का नाम आप कहां के रहे हो जी मैं अभिशेक मेवाड़ा मैं रहने वाला ब्यावर का हूं और अजमे जिले के अंदर यह मेरा जो फामा उसे वाजमे जिले के अंदर आता है पीसांगर तैसल के अंदर मैंने अमनुत्री एक्रों से एक हजार पपिते के पोदे मंगाये थे जो मेरे को 10 मार्च को रिसीव हुए थे इसको मैं लगा दिये थे 15 मार्च को और आज 19 मार्च हुई और भाया यहां प भाया प्लांट को देखने के लिए हर कोई आता नहीं बस देदेता है और वोलता है चलो फार्मर जाने लेकिन ये देखना आये तो एक नहीं करना चाहिए और हम हाला कि आयतो आपके प्लांटेशन कराने कराने करे एक-दू दीन लेट होगे तो चलो आपने लिए लिए जो जाने वाला होता है जो लगाते समय मिट की फजया है वो तो बिल्कुल एक दो परसंट तो पोदे जाते ही है साथे सक्सेसरे तो मिलती नहीं है आपके खेट की विवस्ता देख रहे हैं आपने जो मेर बनाई है बो भी काफी अच्छी बनी है और आपकी मेर की चुडाई पी अच्छी है आपने मल्चिंग भी मतलब सारी चीजे बहुत अच्छी इदर आप देख रहे हैं आपने डूर से बचाने के लिए करो लगाया है कि इदर भी लगा रहे हैं ती बहुत बोड़ी आया है आपको पूदे जो मिले थी जब आपके पूदे आई तो सारी अच्छी है वह पूदे रहे हैं दो आपके कंसल्टेंट टीम से फोन आया कि पहले पैसे मांगे यह अमारे प्लांट भीजेंगे नहीं भीजेंगे यह यह दर तो सबके मन में रहता है लेकिन प्लांट मेरे पास आए हैं और मेरे पास आये हैं और इनकी जो गाड़ी आई इसे उसमें एंपरोग सेयाथ साथ-नौजार पॉदे थे हैं देख जोदी बए जोवी गए थे तोा जोड़ कोंवी फोड़ा है तो एक ठीन फोडे नहीं कोए भी दिकन तो फ़ड एक भी ख़र्या-पपॉदा नहीं कि देखे ना आप तो पापी बड़ा मुर्गी फार में हैं और भी कई चीज आप चला रहे हैं उदर गिरिन हुज से कुछ नर्सरी वगरा भी कुछ आपकी तिर भी आप हमारे द्वारा जुड़ें बिलकुल बिलकुल कि पत्ती आगे हैं अब ये चलने का ही थोड़ा साइगी है तो इसे वो जो टर्न होता है वो प्लांट में टर्न लेना स्टाट करती है ये लगा था तब तो ये ऐसे था ये उपर घूम गया था उपर के तरफ घूम गया है अब इसको देखेंगे तो ये इसने भी टर्न ले अगया उपर के तरफ कि अब होगी रिखी मेरे तेसलिए वह दो आटेसी आहिए जैमीन तो हो ग्याइगा दर्मी तेरी मेरे को पता था कि ये प्लांट खड़ा उजाएगा वो बीच में वो बरसात होने की बिल्कुल मेरे यां अगर पांच गहनते बरसात हो जाएगी नसा तो आप क्या कहना चाहते हैं किसानों क्या यह मनुत्री एगरों के साथ आगे जुड़ के खेती के बिलकुल बिलकुल करनी चाहिए कोई दिक्कत नहीं है जिनको पपीते की खेती बिलकुल नहीं आती है वह company से जुड़ करेंगे तो ही success हो फाएंगे वरना वो केवल प्लांट लगाएंगे नर्सरी से लियाएंगे कौन सा पौदा है वो रेड लेडी 786 है नहीं है रुपे भी दे देंगे जब वो माल आए गादे को साथ महीने की खेती के बाद आपन को रिजल्ट पता लगेगा और जब अगर माल ही नहीं आया तो फिर मतलब क्या उस खेती मतलब क्या रएगा ठीक है वाकी आगा कोई भी बात जाती आए है आपके पास नंबर महारा बढ़ाबर बताते रहिए jamby संबल अब य्या जब वी जरौत पड़त्तिये दुवारवसे विजिट की आच पिर सापके है ओंग ओंगो ओंगो ये जरुआटित की लिए